ये बिल्कुल एक गजब का पवारा है, इसके लिए एक काच का प्लास्क, एक लंबा काच का ड्रॉपर और एक रबर की एक मुवाली कॉर्प दरकार होगी, एक मुवाली कार्प में लंबे ड्रॉपर को दबा कर नस्ब करें, इसमें से कोई बहाव ना हो, फिर एक केतली में पानी को उबालें, और इस गर्मा गर्म पानी को आप चप्टे पेंदे वाले प्लास्क में डालें, फ्लास्क को खंगालें, एक तम रिंस कर लें, अभी प्लास्क गर्म हो जाएगा, और गर्म हवा थोड़ी सी इसमें से निकल जाएगी, इस पानी को फेक दें, फिर एक को प्लास्क में मजबूती से नजब कर दे फिर प्लास्क को उल्टा करें और ड्रॉपर की नली को रंगीन पानी में डुबोए आपको बड़ा ताजुब होगा कि प्लास्क के अंदर का जो वेक्यूम है वो पानी अंदर खीशता है आप पानी को नली में चड़ते वे देख सकते हैं और जैसे ही ये रंगीन पानी उपर की तरफ पहुँचता है वो फवारे की शकल में चारो तरफ फैरतला है ये नज़ारा बिलकुल देखने के काबिल है बहुत ही खुबसूरत नज़र आ रहा है आप फ्लास्क में गर्म पानी डालने की बजाए एक और हिकमत अपना सकते हैं ड्रॉपर में एक रबर की नदी लगाए और हवा को बाहर खीच ले फिर नली का मुँब बंद करे और इसे रंगीन पानी में रख दे वही नज़ारा आपको दोबारा नज़र आएगा प्लास्क में एक वैक्यूम हो जाएगा और वो पानी को अपने अंदर पवारे की तरह खिंचेगा